नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का दोस्तों इस YouTube channel में। दोस्तों आज से यहाँ पर क्लास या नंबर दो होने वाली है, तो यह शुरू होने वाली दोस्तों SSC GD का। हमने दोस्तों क्लासेस शुरू कर दी गई है SSC GD का प्रैक्टिस सेट का। दो दोस्तों यहाँ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होने वाला है, सारे के सारे दोस्तों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। और यह अभी दोस्तों जो 2022 में परीक्षा हुई थी दोस्तों 2023 में, उसी का दोस्तों यहाँ पर निचोड़ है। तो हम कहेंगे दोस्तों यहाँ प्रैक्टिस सेट नंबर दो है, यह आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है आगामी परीक्षा के लिए, जो अभी दोस्तों 2023 में वैकेंसी आने वाली है। इसके लिए दोस्तों यह बहुत ही आप सभी के लिए कारगर साबित होगी। इसमें दोस्तों सिर्फ हम 20 क्वेश्चनों को लेकर आते हैं, हम आपको चैलेंज देते हैं, अगर आप इनमें से 15 क्वेश्चनों को कर देंगे तो हम कहेंगे अब की बार आपकी S S C G D पार हो जाएगी। दोस्तों अंत में एक हम क्वेश्चन पूछेंगे, आप सभी को उसका जवाब दोस्तों कमेंट करके बताना है। जैसे यहाँ से शुरू करते हैं हम पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ से अगर बताना है दोस्तों क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या निकल के आने वाला है। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर दोस्तों क्या निकल के आएगा अगर हम इसको दोस्तों सॉल्व करते हैं तो, तो देखिए पी से एम बनाया गया, हम कहेंगे पी से अगर माइनस अगर माइनस का तीन करते हैं दोस्तों ये एम बन जाएगा, और ए से बी एक जोड़ा गया, एन से ओ एक जोड़ा गया। इसी प्रकार से आगे देखते हैं, एन से एक जोड़ा गया, ए से दोस्तों बी में जाते हैं एक जोड़ा गया है, और पी से फिर दोस्तों यहाँ पर तीन घटाया गया है। आगे देखेंगे अगर दोस्तों यहाँ पर हम तीन घटाते हैं तो यम आता है। ओ में अगर दोस्तों यहाँ पर ओ दिया गया है, अगर दोस्तों ओ में एक जोड़ते हैं तो ओ होता है पंद्रह में, पंद्रह में एक जोड़ेंगे दोस्तों सोलह होता है। सोलह पर देखेंगे पी, पी कहीं पर नहीं दिखा गया है, पी दोस्तों कहीं पर भी नहीं लिखा गया है, तो हम कहेंगे दोस्तों यह लॉजिक तो फेल हो जाती है। तो यहाँ पर लॉजिक क्या लग रही है, अगर हम यहाँ से पी का अपोजिट कर देते हैं तो पी का अपोजिट ग्यारह होता है, ग्यारह पर के होता है, तो के पर दोस्तों के का अपोजिट क्या होता है, अगर हम के में दोस्तों यहाँ पर यम बनाना हुआ तो हम कहेंगे दो जोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार के ए का अपोजिट जेड होता है, जे में दो जोड़ेंगे दोस्तों तो बी बन जाएगा। एन का अपोजिट यम होता है, यम में अगर दोस्तों दो जोड़ेंगे तो यहाँ पर पंद्रह बन जाएगा। आगे एन का अपोजिट दोस्तों इसी प्रकार से यम यहाँ पर भी दिया गया है, ए का अपोजिट जेड दिया और पी का अपोजिट के, तो दोस्तों यहाँ पर इसी प्रकार से निकल के आ जाएगा। यहाँ पर भी अगर देखेंगे हम पी के का पी का अपोजिट के होता है, तो के में अगर दोस्तों यहाँ पर दो जोड़ेंगे हम तो यहाँ से निकल के आने वाला है, के में दो जोड़ेंगे तो यम निकल के आने वाला है। आगे ओ होता है, ओ पंद्रह पर दिया गया और पंद्रह का अगर हम अपोजिट करेंगे तो बारह आएगा, बारह में दो जोड़ेंगे दोस्तों चौदह आएगा, चौदह पर एन होता है। और टी का अपोजिट करेंगे सात आएगा, जी होता है सात पर, तो सात में अगर दोस्तों यहाँ पर हम जोड़ते हैं दो तो नौ निकल के आएगा आई, तो यम एन आई वाला दोस्तों सही जवाब निकल के आ जाएगा। तो यम एन आई किस में दिख रहा है, या विकल्प नंबर डी में दिख रहा है, तो विकल्प नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों, इसी प्रकार से इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा दिया गया है, कहा गया है इसमें से दोस्तों असंगत की हमको पहचान करनी है। जैसे यहाँ से देखते हैं असंगत, बी से अगर हमको के में जाना हुआ हम कहेंगे बी दो पर होता है, के ग्यारह पर होता है, तो यहाँ से हम कहेंगे नौ प्लस हो रहा है। आगे सी से अगर हमको एफ में जाना हो तो हम कहेंगे तीन प्लस हो रहा है, क्योंकि यहाँ से आगे आते हैं, यल से बारह में मतलब कि बारह से पंद्रह में जाते हैं तीन होगा, और अट्ठारह से दोस्तों इक्कीस में जाएंगे तो यहाँ पर भी तीन होगा। दोस्तों देख रहे हैं सब में दोस्तों यहाँ पर तीन तीन प्लस हो रहा है, मगर इसमें जो है नौ प्लस हो रहा है, तो दोस्तों यही भिन्न हो जाएगा। जैसे भिन्न आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, कहा गया जे के M P S T Y और जेड एक वर्गाकार मेज के चारों ओर बैठे हुए हैं, केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। कहा गया उनमें से कुछ कोनों पर बैठे हुए हैं और कुछ भुजाओं के केंद्र पर। दोस्तों यहाँ पर हम चार व्यक्ति को, आठों व्यक्ति को यहाँ पर इस प्रकार से बैठा देंगे। तो बैठा दिए दोस्तों, और बताया गया कि आगे आगे का आगे कुछ भुजाओं के केंद्र पर जे जो है दोस्तों वह यम के दाएं, यम के दाएं कहा गया यम के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। जे जो है दोस्तों वह यम के दाहिने पर दूसरे स्थान पर बैठा है। अगर हम यम को यहाँ पर बैठा देते हैं हम तो यम का दाहिना देखें, दाहिना इधर हो जाएगा तो पहला दूसरा, दूसरे स्थान पर जे बैठा हुआ है। आगे आगे कहता है और के जो है मतलब जे और के, जे यहाँ पर आने वाला दोस्तों, जे और के के बीच केवल तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं। जे और के के बीच एक दो तीन, एक दो तीन, तो यहाँ पर के आ जाएगा दोस्तों, चाहे इधर से देखें चाहे उधर से देखें, दोनों तरफ से दोस्तों इनके बीच में तीन तीन व्यक्ति आ रहे हैं। आगे जेड ना तो टी और ना ही यम का निकटतम पड़ोसी है, ना तो टी और ना ही यम का निकटतम पड़ोसी है। टी जो है वह के के ठीक बाएं बैठा हुआ है, ठीक बाएं अगर बात करते हैं तो टी दोस्तों यहाँ पर निकल के आने वाला, क्योंकि इधर करेंगे दाहिना हो जाएगा, इधर बायां हो जाएगा, तो टी जो है वह के के ठीक बाएं बैठा हुआ है। जेड ना तो टी के बगल में, ना तो यहाँ पर जेड आएगा और ना ही दोस्तों इन दोनों पोजीशन पर, तो जेड के लिए दोस्तों सिर्फ एक ही पोजीशन बचती है। तो आगे निकटतम पड़ोसी है, जेड मेज के किसी कोने भी कोने पर नहीं बैठा, तो यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं किसी भी कोने पर जेड नहीं बैठा है। यस जो है वह वाई के दाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। यस जो है दोस्तों वह वाई के दूसरे स्थान पर, अगर हम वाई को दोस्तों यहाँ पर बैठा देते हैं तो इसका दायां अगर देखेंगे पहला दूसरा दूसरा तो यहाँ पर नहीं बैठ पाएगा। अगर दोस्तों हम वाई को यहाँ पर बैठा देते हैं पहला दूसरा, यहाँ पर दोस्तों यस बैठ जाएगा। तो आगे पी के बाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है दोस्तों, यहाँ पर क्या आएगा, पी बच रहा है तो पी यहाँ पर आएगा। तो पूछा गया है पी के बाएं, पहला बायां दोस्तों इधर होता है, तो बाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा, पहला और दूसरा, बाएं के दूसरे स्थान पर, बाएं के पी के बाएं के दूसरे स्थान पर, मतलब कि अगर बात करते हैं तो पहला दूसरा, मतलब कि यहाँ से पूछा गया है पहले दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो यहाँ पर दोस्तों जे बैठा, जे पर जोकर बैठा हुआ है, तो जे आ रहा है विकल्प नंबर सी में दोस्तों, तो विकल्प नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब निकल के आ जाएगा। जैसे सी सही आता दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन नंबर चार है, यदि दक्षिण पूरब को, दोस्तों पहले यहाँ पर हम दिशा बना लेते हैं इस प्रकार से, तो आठों दिशाओं को हमने बना लिया है यहाँ पर, या उत्तर होता है या उत्तर पूरब होता है दोस्तों, और या पूरब होता है, और इधर दोस्तों हम कहेंगे दक्षिण पूरब होता है, और यह दोस्तों दक्षिण होता है, और इधर यह होता है दक्षिण और पश्चिम।
और इधर दोस्तों पश्चिम होता है और यह उत्तर पश्चिम होता है दोस्तों। मतलब यहाँ से हम आठ दो दिशाओं को बना लिए हैं। अब कहा क्या गया है, कहा गया है कि उत्तर पूरब को पश्चिम कहा जाता है। उत्तर पूरब को दोस्तों पश्चिम यहाँ पर है, तो हम कहेंगे पैंतालीस दूना नब्बे पैंतीस, एक सौ पैंतीस डिग्री दोस्तों यहाँ पर इसको घूम रहे हैं। तो उत्तर पूरब को पश्चिम कहा जाता है और दक्षिण पूरब को उत्तर कहा जाता है। दक्षिण पूरब को दोस्तों उत्तर कहते हैं। यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज एक सौ पैंतीस डिग्री जा रहे हैं। तो बताना है कि पश्चिम को हम क्या कहेंगे दोस्तों। पश्चिम यहाँ पर है तो पश्चिम को हम क्या कहेंगे, अगर 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो एक दो तीन यहाँ पर निकल के आ रहा है, तो दक्षिण पूरब निकल के आ रहा है। दक्षिण पूरब विकल्प नंबर ए में है, विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच है। कहा गया है कि निश्चित कूट भाषा में इसको दोस्तों इस प्रकार से लिखा जाता है और इसको दोस्तों इस प्रकार से लिखेंगे। बताना है कि कंफ्यूज को हम कैसे लिखेंगे। अगर दोस्त यहाँ पर हम देखते हैं थोड़ा सा, तो इस प्रकार से हम तीन तीन का पेयर बनाएंगे और बीच में एक बचता है उसको अलग कर देंगे, उसको अलग कर देंगे। जैसे यहाँ पर दिया गया सी तीन पर होता है दोस्तों, तीन लिखा गया बीच में, और बाकी आगे को अगर हम सोलह लिखते हैं, यल बारह पर होता है, ए एक पर होता है, तो छः दो आठ और एक नौ नौ आएगा और बचेगा यहाँ पर एक एक दो दो उनतीस निकल के आने वाले, जो कि दोस्तों उनतीस यहाँ पर दिया गया है। हमने लॉजिक क्या पकड़ा दोस्तों, हमने लॉजिक पकड़ा है यहाँ पर अगर एक बार एक आर अट्ठारह पर होता है और डी चार पर होता है, अट्ठारह चार बाईस और एक तेईस, यहाँ पर तेईस लिखा गया है। हमने दोस्तों लॉजिक क्या पकड़ा है कि शुरू के तीन को जोड़कर और अंत के तीन को जोड़कर दोस्तों वहाँ पर लिखा गया है एक जगह पर, बाकी बीच वाले के दोस्तों एक जगह पर लिखा गया है। ऐसे दोस्तों हम यहाँ पर लगा देंगे, यफ का यहाँ पर बीच का यफ छः पर होता है, छः लिख देंगे। आगे सी होता है, सी तीन पर होता है, ओ पंद्रह पर होता है, एन होता है तेरह पर। तो इस प्रकार से अगर हम जोड़ेंगे पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह, पाँच तीन आठ और तीन यहाँ पर एन होता है चौदह, सॉरी चौदह पर होता है, चार पाँच पाँच चार तीन सात और पाँच बारह, बत्तीस आएगा। और यहाँ पर हम कहेंगे बत्तीस निकल के आ जाएगा। तो बत्तीस छः किस में दिया गया, हम कहेंगे बत्तीस छः या किसी में नहीं दिया गया, सिर्फ एक विकल्प छोड़कर। विकल्प नंबर ए इसका सही जवाब आ जाएगा, जैसे ए सही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छठवां दिया गया दोस्तों, इसमें पूछा गया है इसका दर्पण प्रतिबिंब क्या निकल के आएगा। दोस्तों एक बार ध्यान देना, इसको आप गांठ भर कर लिख लो। जिसमें भी दोस्तों जिस भी विकल्प में हम कहेंगे जहां पर भी दर्पण प्रतिबिंब पूछा जाएगा, और दर्पण प्रतिबिंब अगर दोस्तों उसको राइट या लेफ्ट में आता है, राइट या लेफ्ट में आता है तो हम कहेंगे उसका राइट से लेफ्ट हो जाएगा और लेफ्ट से राइट चेंज हो जाएगा, मगर उसका हम कहेंगे अप से डाउन चेंज कभी नहीं होगा, मतलब ना उसका अप से डाउन होगा ना डाउन से अप होगा। तो दोस्तों जिसमें भी जिस भी विकल्प में अप और डाउन चेंज हुआ होगा उसको हम गलत कर देंगे, बाकी जो बचेगा वही तो हमारा सही आ जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों यहाँ से हम बी में देखते हैं, तो बी में देखेंगे दोस्तों तो जो यम था उसको डब्लू बना दिया गया है, तो या तो ना इंसाफी है तो गलत हो जाएगा। यहाँ पर भी डब्लू बना दिया गया, यह भी गलत। आगे चेक करेंगे डी वाले में दोस्तों यहाँ पर एच बना दिया गया, इसको एच को ऊपर कर दिया गया तो हम कहेंगे यह भी गलत हो जाएगा। तो इसलिए विकल्प नंबर ए बिल्कुल सही आता है, जब एक ही विकल्प बचता है तो वही सही हो जाएगा, जैसे ए सही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सातवां दिया गया दोस्तों।
कि पूछा गया है इसमें जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पर क्या निकल के आएगा। जो दोस्तों क्वेश्चन मार्क है कि इसके स्थान पर क्या निकल, जैसे सत्ताईस से साठ हम किस प्रकार से बनाएंगे। अगर हम सत्ताईस में गुणे दो करते हैं और प्लस का छः जोड़, सत्ताईस दूना चौवन प्लस का छः करेंगे तो साठ निकल के आएगा। इसी प्रकार से आगे देखते हैं तो यहाँ पर अगर गुणे दो करते हैं साठ दूना एक सौ बीस, एक सौ बीस में अगर दोस्तों पाँच जोड़ेंगे तो एक सौ पच्चीस निकल के आ जाएगा, बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे भी अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ पर अगर हम दो से गुणा कर देते हैं और चार जोड़ते हैं तो एक सौ पच्चीस से अगर दो से गुणा करते हैं दोस्तों तो ढाई सौ आता है, तो ढाई सौ में अगर दो जोड़ेंगे तो दो सौ चौवन निकल के आ जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी दोस्तों जैसे सही आता है। फिर से हम चलते हैं एक और शानदार प्रश्न पर। शानदार प्रश्न क्या दिया गया है, कहा गया एक निश्चित कोड भाषा में कोच को दोस्तों इस प्रकार से लिखा जाता है, तो अवार्ड को इस प्रकार से लिखेंगे। अगर हम बात करते हैं एजेंट को, तो एजेंट को हम किस प्रकार से लिखेंगे। अगर दोस्त यहाँ से हम ध्यान देते हैं थोड़ा सा, तो सी को लिखा गया है यहाँ पर यक्स, तो हम कहेंगे एक दूसरे के क्या है विपरीत है। सी का विपरीत क्या आएगा, यक्स आएगा, और ओ का विपरीत वो पंद्रह पर होता है, और पंद्रह का अगर देखेंगे दोस्तों यहाँ पर विपरीत, पंद्रह का विपरीत दोस्तों बारह आता है। पंद्रह के विपरीत क्या होता है दोस्तों, बारह होता है। तो हम देखेंगे यहाँ पर इस क्या पर, किस प्रकार से यहाँ पर लिखा गया है। अगर यहाँ से हम थोड़ा सा लॉजिक देखते हैं दोस्तों, तो लॉजिक जो लगा हुआ है यहाँ पर दो दो का पेयर बना के, ए का विपरीत बीच वाले का विपरीत बीच में लिखा गया है और ए का विपरीत जेड बीच में लिखा गया है, बाकी इसको इस प्रकार से क्रॉस कर दिया गया है। दोस्तों ऐसे ही हम इसमें बना देंगे, जैसे इसमें बनाते हैं ई का अपोजिट देखेंगे तो ई होता है पाँच पर, पाँच का अपोजिट क्या होता है दोस्तों, हम कहेंगे बाईस, बाईस होता है, बाईस पर क्या होता है दोस्तों बी आता है, और जे होता है, जे जी होता है सात पर और ए होता है एक पर, सात का अपोजिट करेंगे तो बीस आएगा, बीस पर क्या होता है टी होता है। इसी प्रकार से ए देखेंगे, ए का अपोजिट करेंगे तो ए का अपोजिट जेड निकल के आएगा, तो टी जेड वाला, टी जेड बी वाला किसमें दिख रहा है दोस्तों, या देखेंगे हम इसमें दिख रहा है और इनमें दिख रहा है, यह गलत हो जाएगा और यह भी गलत। यहाँ से बी और डी यहाँ पर सही होने की संभावना है। आगे चेक करते हैं, टी को क्या लिखते हैं दोस्तों, टी का अपोजिट जी होता है, जी वाला दोस्तों यहाँ पर देखते हैं किसमें दिख रहा है, तो जी वाला यहाँ पर यम दिख रहा है, या गलत हो जाएगा, तो जी इसमें दिख रहा है विकल्प नंबर बी में। एन का अपोजिट यम होता है दोस्तों, यहाँ से विकल्प नंबर बी बिल्कुल सही जवाब निकल के आ जाता है। जैसे ही बी सही आता है, चलते हैं एक और शानदार प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर नौ दिया गया है, यहाँ पर पूछा गया दोस्तों हैच का विपरीत क्या निकल के आने वाला है। दोस्तों यहाँ से देखेंगे यहाँ पर तो कुछ नहीं दिख रहा है हमको, तो ये हमको यहाँ से इसको इसमें से चेक करना होगा। जैसे चेक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा भी ध्यान दे देते हैं तो क्रॉस जो है दोस्तों सेम फलक पर आ रहा है। अगर किसी में दोस्तों सेम फलक पर भी आ रहा है तो हम कहेंगे वह बाकी जो होंगे दोस्तों वह एक दूसरे के विपरीत होंगे। अगर एक जो है दोस्तों वह सेम फलक पर आ, जैसे यहाँ पर दिया गया है क्रॉस जो है दोस्तों वह सेम ही फलक पर आ रहा है, यहाँ पर इसी फलक पर था, यहाँ पर भी इसी फलक पर आया, तो बाकी दोस्तों हाइज का विपरीत स्टार आ जाएगा और परसेंटेज का विपरीत यहाँ पर डिवाइड आ जाएगा। तो हम कहेंगे हमको पूछा गया हाइज का विपरीत, तो हाइज का विपरीत दोस्तों स्टार निकल के आ जाएगा। विकल्प नंबर बी बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दसवां प्रश्न है दोस्तों। कहा गया है विकल्पों में चार संख्या त्रिक दिए गए हैं।
जिनमें से तीन किसी तरह से असंगत ना है, मतलब कि संगत है और कोई एक असंगत है, तो असंगत काम को दोस्तों चयन करना है। जैसे यहाँ से अगर हम देखते हैं पैंसठ से छियालीस, अगर दोस्तों पैंसठ में से छियालीस घटाएंगे तो पंद्रह में से छः जाएगा नौ बचेगा, पाँच में से चार जाएगा एक बचेगा। इसी प्रकार से आगे देखते हैं तो तेरह में से चार जाएगा नौ बचेगा और यहाँ से छः में से एक जाएगा पाँच, पाँच में से एक जाएगा मतलब छः में से पाँच जाएगा तो एक बचेगा। इसी प्रकार से आगे देखते हैं दस में से एक जाएगा नौ बचेगा और यहाँ पर बचेगा तीन, तीन में से जो जाएगा एक बचेगा। दोस्तों ऐसे जब इसमें घटाएंगे हम अट्ठारह में से नौ घटाएंगे तो नौ आएगा और यहाँ बच जाएगा तीन, तीन में से तीन जाएगा तो जीरो बचेगा। दोस्तों देख रहे हैं सब में उन्नीस उन्नीस बच रहा है मगर इसमें जीरो नौ बच रहा है, तो हम कहेंगे दोस्तों यही इसका सही जवाब निकल के आ जाएगा, बाकी सब गलत आ जाएंगे, मतलब कि बाकी सब एक समान है, बाकी जो डी वाला है दोस्तों यह सबसे अलग है। तो सबसे अलग की पहचान करनी है तो सबसे अलग दोस्तों यहाँ पर आ गया डी वाला। Next question, question number next है, पूछा गया दी गई आकृति में कौन सी भिन्न आकृति विकल्प पूर्ण करेगी। दोस्तों इसको कौन सा पूर्ण करेगा, अगर हम यहाँ से ध्यान से देखें तो जो यहाँ पर था वह दोस्तों यहाँ पर दिया गया, इसलिए दो यहाँ पर था दोस्तों वह यहाँ पर निकल के आ जाएगा, त्रिभुज यहाँ पर आएगा। बाकी त्रिभुज यहाँ पर कैसे आएगा, सादा दिया गया सादा ही आएगा, इसमें दिया गया बाकी सादा दोस्तों और किसी में भी नहीं दिया गया है, किसी में भी नहीं दिया गया है इस कोने पर, तो हम कहेंगे विकल्प नंबर बी ही सिर्फ सही जवाब आ जाता है। ऐसे दोस्तों ऐसे ही शानदार से लिए दोस्तों आप हमें लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह दिया गया है, कहा गया दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह को चुनिए जिन निम्नलिखित जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रस्तावित कर सकती है। अगर दोस्त यहाँ पर हम थोड़ा सा भी ध्यान दे देते हैं, जैसे P को दोस्तों यहाँ पर किस प्रकार से लिखा गया है, अगर हम P से जाते हैं, P में अगर दोस्तों यहाँ से 19 बनाना हुआ उनको तो हम कहेंगे 16 में 3 जोड़ेंगे दोस्तों तो 19 बनेगा। फिर से आगे जाते हैं, अगर दोस्तों यहाँ से 19 है, 19 में अगर दोस्तों 4 जोड़ेंगे तो 23 बनेगा। अगर 23 में दोस्तों यहाँ पर अगर हमको बी बनाना हुआ तो हम कहेंगे 23 में अगर दोस्तों हमको बी बनाना हुआ हम कहेंगे 23 3 26 और 2, 23 में अगर 5 जोड़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पर बन जाएगा तेईस पाँच, तेईस पाँच अट्ठाईस, अट्ठाईस पर बी आता है, बिल्कुल सही है। आगे दोस्तों अगर हम यहाँ पर छः जोड़ेंगे, कैसे तीन चार पाँच छः, अब की बार छः जोड़ा जाएगा तो बी में अगर दोस्तों छः जोड़ते हैं तो छः दो आठ, आठ पर यह चाहता है तो हम कहेंगे यार इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। अब आगे चेक कर लेते हैं और एक अक्षर को बस, जैसे यच होता है, यच के बनाया गया, तीन जोड़ा गया, तीन से मतलब कि के से वो बनाया गया, चार जोड़ा गया, चार से अगर इसको बनाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों हम कहेंगे पाँच जोड़ा गया, पाँच से फिर आगे हम कहेंगे छः जोड़ेंगे। अगर बीस में छः जोड़ेंगे दोस्तों छब्बीस आता है, छब्बीस पर क्या होता है जेड होता है, एच जेड वाला सही हो जाएगा, बाकी एच वाई वाला गलत, तो एच जेड विकल्प नंबर ए सही जवाब निकल के आ जाएगा।
दोस्तों फिर से चलते हैं एक और शानदार प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर तेरह दिया गया है, पूछा गया है दोस्तों इसमें से कौन सा एक भिन्न है, बाकी एक किसी न किसी तरीके से समान है। अगर यहाँ से हम रंगीन और मतलब जो रंगीन है और जो दोस्तों यहाँ पर वाइट है, दोनों का अगर दोस्तों यहाँ पर चुनते हैं तो देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पर सात आ रहे हैं रंगीन और सादे एक दो तीन चार पाँच छः, छः सादे आ रहे हैं। इसमें भी देखेंगे एक दो तीन, यहाँ पर भी सात रंगीन आ रहे हैं और छः सादा आ रहा है। इसमें देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे सात रंगीन आ रहा है और सादे दो आ रहे हैं दोस्तों, पाँच आ रहे हैं। आगे इसमें दोस्तों देखेंगे हम छः रंगीन आ रहे हैं और छः ही सादे आ रहे हैं। बाकी दोस्तों इन तीनों में क्या समानता है, बाकी एक भिन्न है। क्या समानता है सब में? अगर दोस्तों हम सब में देखेंगे तो सब में दोस्तों जो यहाँ पर रंगीन वाला है वह दोस्तों ज़्यादा है सादे वाले से, रंगीन जो है तो सादे वाले से ज़्यादा है, रंगीन जो है दोस्तों सादे वाले से ज़्यादा है। मगर यहाँ पर देखेंगे रंगीन और सादा दोनों बराबर है दोस्तों, यही यहीं पर भिन्न हो जाएगा। विकल्प नंबर डी बिल्कुल सही जवाब इसका आने वाला। जैसे डी सही आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदहवां दिया गया है दोस्तों, विलुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। दोस्तों हमको इसमें से विलुप्त संख्या बतानी है, क्या निकल के आने वाला है। जैसे हमको तीस बनाना हुआ पाँच छः से कैसे बनाए, हम कहेंगे छः गुणे पाँच करेंगे तीस बन जाएगा और पाँच छः से भागा देंगे। तो ऐसा नहीं लॉजिक लग सकता है जैसे यहाँ पर दिया गया है कि अगर हम इन दोनों को आपस में गुणा कर देते दोस्तों तो बीच वाली संख्या बन जाएगी, बिल्कुल सही है। अगर इसी प्रकार से हम इनको दोनों को गुणा करते तो बीच वाली संख्या, तो सेम लॉजिक दोस्तों यहाँ पर लगा देंगे हम, चार तिहाई बारह, यहाँ पर बारह निकल के आ जाएगा, बारह निकल के आने वाला है। तो बारह किस विकल्प में दिया गया है, विकल्प नंबर बी में। विकल्प नंबर बी इसका दोस्तों सही जवाब निकल के आ जाएगा। जैसे ही बी सही आता है हम फिर से चलते हैं एक और शानदार प्रश्न पर। एक और शानदार प्रश्न क्या दिया, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां है। यह दोस्तों कथन और निष्कर्ष का प्रश्न है। जैसे कथन दिया गया कुछ अभिनेता कोरियोग्राफर है। अभिनेता दोस्तों जो है, अभिनेता हम कहेंगे एक्टर, कोरियोग्राफर है, कोरियोग्राफर को लिख देंगे कुछ को। आगे सभी कोरियोग्राफर निर्माता है, जितने भी दोस्तों कोरियोग्राफर हैं ये सभी दोस्तों प्रोड्यूसर हैं, प्रोड्यूसर हैं। आगे एक भी निर्माता निर्देशक नहीं है, एक भी निर्माता जो है दोस्तों वह निर्देशक नहीं है। यहाँ से हम कहेंगे एक भी निर्माता दोस्तों निर्देशक डायरेक्टर नहीं है। तो यहाँ से पूछा क्या गया, निष्कर्ष जो निकल रहा है, निष्कर्ष निकल रहा है कुछ अभिनेता निर्देशक हैं, कुछ अभिनेता निर्देशक है तो जो कि बिल्कुल गलत है। आगे एक भी अभिनेता निर्देशक नहीं है तो हम कहेंगे यह भी गलत है। मतलब एक में पूछा गया दोस्तों कुछ अभिनेता निर्देशक है, एक में पूछा गया कुछ का और एक में पूछा गया नहीं है। मतलब कि एक में पॉजिटिव का सेंस आ रहा है, एक में नेगेटिव का सेंस आ रहा है। अगर दोस्तों जब भी इस प्रकार का सेंस आता है तो बाकी यहाँ पर देखेंगे अभिनेता भी सेम है, अभिनेता यहाँ पर भी है, निर्देशक अभिनेता दोनों में आ रहा है दोस्तों। इन दोनों के बीच में तुलना की गई है और एक में नहीं का आ रहा है, एक में हाँ का आ रहा है। दोस्तों हम कहेंगे जहाँ पर एक में पॉजिटिव का बोध होता है, एक में निगेटिव का बोध होता है, तो उस जगह पर दोस्तों हम कहेंगे या तो का ऑप्शन आता है, मतलब कि आर का ऑप्शन आया, मतलब कि या तो एक सही हो सकता है या तो दो अनुसरण करने वाला है।
तो विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, जैसे ए सही आता है। चलते हैं दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह दिया गया दोस्तों, कहा गया है किन दो चिन्हों को आपस में बदला जा, जा, जाना चाहिए जिससे कि यह एक सही श्रृंखला बन जाएगी। अगर देखते हैं यहाँ पर, अगर पहले दिया गया गुणा और भागे मतलब माइनस को, जहाँ माइनस दिया गया, जहाँ गुणा दिया गया वहाँ माइनस लिख देंगे और जहाँ माइनस है वहाँ गुणा लिख देंगे। अगर दोस्तों 25 में हम उनतालीस से गुणा करेंगे तो हम कहेंगे बहुत बड़ी संख्या देगी, बाकी तो यहाँ पर कुछ भी आने वाला नहीं है, तो हम कहेंगे यह गलत हो जाएगा। जब बड़ी संख्या देगी दोस्तों तुरंत हम गलत कर देंगे इसको, तुरंत गलत। बी को चेक करते हैं, गुणा और भागे को, जहाँ गुणा दिया गया वहाँ भागे लिख देंगे। इस प्रकार से हम करेंगे। जब दोस्तों हम इसको सॉल्व करेंगे यहाँ से सात भाग छियानवे और गुणे का आठ, दोस्तों यहाँ से जब हम इसको काटेंगे बारह अट्ठे छियानवे, दोस्तों सात बटे बारह आएगा जो कि एक दशमलव में संख्या देगी। बाकी दोस्तों यहाँ भी गलत हो जाएगा, हम कहेंगे ये भी गलत, बी भी गलत, सी को चेक करते हैं। प्लस और माइनस को बदलने पर जहाँ प्लस दिया गया वहाँ माइनस, जहाँ माइनस दिया गया वहाँ प्लस। अब दोस्तों इसको हम सॉल्व करते हैं तो बारह अट्ठे छियानवे, बारह बार जाएगा, बारह सत्ते चौरासी आ जाएगा और चौरासी में दोस्तों उनतालीस घटाएंगे और प्लस का पच्चीस जोड़ देंगे। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर पाँच चार नौ आएगा और नौ आठ दो दस आएगा। एक सौ नौ में से अगर दोस्तों उनतालीस घटाएंगे तो यहाँ से नौ में से नौ जीरो जाएगा, दस में से तीन जाएगा, सात बचेगा। दोस्तों सत्तर यहाँ पर बच जाएगा, सत्तर बिल्कुल यहाँ पर भी आ रहा है। तो हम कहेंगे जो विकल्प नंबर टी है यही, सॉरी जो विकल्प नंबर दोस्तों सी है यह बिल्कुल सही होने वाला। कौन सा विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर सी दोस्तों जैसे सही आता है। फिर से चलते हैं एक और शानदार प्रश्न। शानदार प्रश्न क्या दिया गया है, कहा गया है इनमें से हमको क्या चयन करना है, जो विषयों के में उत्तीर्ण हुए हैं ऐसे कितने छात्र हैं जो भाषा में उत्तीर्ण हुए हैं लेकिन जीव विज्ञान में अनुत्तीर्ण हुए हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर सब दर्शाया गया उत्तीर्ण वाला, हमको अनुत्तीर्ण का निकालना मतलब हमको जीव विज्ञान वाला नहीं लाना है, जीव विज्ञान वाला नहीं लाना है, बाकी हमको सबको लाना है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे भाषा वाला है, भाषा वाला हमको लाना है, तो भाषा वाला किसमें दिख रहा है, इतने में दोस्तों भाषा वाला आ रहा है, तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे। तो यहाँ से हम जोड़ेंगे छाछठ प्लस का अट्ठासी, तो आठ छः चौदह आएगा, आठ छः चौदह एक पंद्रह, एक सौ छप्पन निकल के आने वाला है। तो एक सौ छप्पन किस में दिया गया दोस्तों, आठ और छः, आठ और सॉरी आठ छः चौदह आएगा, हमने सोलह लिखा है, सॉरी दोस्तों यहाँ पर चौदह आएगा, तो हम कहेंगे एक सौ चौवन निकल के आने वाला है। एक सौ चौवन विकल्प नंबर बी बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा गया दोस्तों एक निश्चित भाषा में इसको दोस्तों इस प्रकार से लिखा जाता है और ड्राइवर को दोस्तों इस प्रकार से लिखा जाता है। बताना है फीमेल को हम उसी प्रकार से कैसे लिखेंगे, हम फीमेल को किस प्रकार से लिखेंगे। अगर दोस्त यहाँ से हम थोड़ा सा भी ध्यान देते हैं, अंत से अंत में जाते हैं, ई से जाते हैं दोस्तों अगर हम एफ में तो हम कहेंगे एक जोड़ा गया है, और एल से जाते हैं एन में तो दो जोड़ा गया है, टी से जाते हैं डब्ल्यू में तो तीन जोड़ा गया है, ए से जाते हैं दोस्तों डब्ल्यू में हम कहेंगे चार जोड़ा गया, ए से एफ में पाँच जोड़ा गया, सी से आई में छः जोड़ा गया। दोस्तों ऐसे इसमें देख लेते हैं डी होता चार पर, चार में यहाँ से आर से, आर में अगर दोस्तों एक जोड़ेंगे तो यस आएगा, ई में अगर दोस्तों दो जोड़ेंगे तो जी आएगा, मतलब कि पाँच दो सात आएगा, और भी में अगर तीन जोड़ेंगे दोस्तों हम कहेंगे बाईस तीन पच्चीस हो जाएगा, और यहाँ पर आई है नौ और चार तेरह आ जाएगा, और आर होता है अट्ठारह पर, अट्ठारह पाँच तेईस हो जाएगा, और डी होता है चार पर, चार में अगर छः जोड़ेंगे दोस्तों दस आएगा। बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ से यहाँ से हम इसमें भी लगा लेंगे इस प्रकार से सेम, तो इसमें एक जोड़ेंगे, आगे दो जोड़ेंगे, आगे तीन जोड़ेंगे, फिर इसी प्रकार से हम जोड़ेंगे। ई में अगर दोस्तों एक जोड़ते हैं तो ई के बाद क्या आता है, एफ आता है, ई के बाद एफ आता है। दोस्तों देखेंगे एफ वाला इसमें दिख रहा है, इसमें दिख रहा है, बाकी इनमें इनमें नहीं दिख रहा है। हम थोड़ा सा विकल्प को भी ध्यान दे देते हैं तो हमारा क्वेश्चन और ज़्यादा आसान हो जाता है। ऐसे ही यल में देखेंगे तो यल में दोस्तों यहाँ पर हम दो जोड़ेंगे, बारह और दो चौदह, चौदह पर क्या आता है, यन आता है, तो यन एफ वाला सही हो जाएगा, बाकी ओ वाला गलत, यन एफ वाला विकल्प नंबर डी सही जवाब आ जाएगा। कौन सा, विकल्प नंबर डी। जैसे दोस्त विकल्प नंबर डी सही आता है। हम चलते हैं फिर से एक और शानदार प्रश्न। क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर उन्नीसवां दिया गया है, उन्नीसवां क्वेश्चन है, कहा गया है कौन सी आकृति दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आएगी। पहले तो दोस्तों हम अंतर में जो यहाँ पर तीर दिया गया है इसके बात करते हैं। जो अंदर में तीर दिया है दोस्तों इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर चार दिया गया था, तीन, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक दिया गया था, मतलब देख रहे हैं तो यहाँ पर जीरो ही आएगा, जीरो मतलब किसी में भी तीर नहीं दिख रहा है। आगे यहाँ से चेक करेंगे तो पहले यहाँ पर बात करते हैं, बीच में गोला रंगीन था, सादा था, रंगीन, सादा, रंगीन। आपकी बार दोस्तों यहाँ पर रंगीन आएगा, रंगीन किस में दिख रहा है, इसमें दिख रहा है, इसमें, या कर दोनों गलत हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ से हम तीर की बात है, तीर पहले ऊपर था, फिर दोस्तों इसको 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाया गया है, फिर 90 डिग्री क्लॉकवाइज नीचे कर दिया गया, फिर 90 डिग्री क्लॉकवाइज। अब की बार दोस्तों यह इसका मुंह ऊपर की ओर आएगा, तो किस में दिया गया, या विकल्प नंबर सी में दिया गया, ए वाला गलत हो जाएगा, विकल्प नंबर ए जो कि गलत हो जाएगा दोस्तों। जैसे ए गलत आता है, हम फिर चलते हैं एक और शानदार प्रश्न। बीस क्वेश्चन बीसवां है दोस्तों, कहा गया है एक गणितीय विकल्प एक काल्पनिक गणितीय प्रणाली में प्रत्येक को मतलब एट द रेट का अर्थ क्या है, जोड़ा है, जहां पर at the at the rate है वहां पर जोड़ लिख देंगे, और जहां पर दोस्तों डॉलर दिया गया है वहां पर भागे लिख देंगे, और हैज का क्या अर्थ है, एंड जहां पर दिया गया वहां पर दोस्तों घटाव लिख देंगे, एच का हैज का अर्थ है गुणा है। अब दोस्तों हम इसमें बोर्ड मास का नियम लगा दें। बोर्ड मास का नियम क्या कहता है, पहले भाग होता है, तो भाग दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, अगर हम एक सौ पैंसठ में ग्यारह से भागा देते हैं तो हम कहेंगे ग्यारह एक में ग्यारह, पाँच बचेगा, ग्यारह पचे पचपन, और पंद्रह को पंद्रह से गुणा करेंगे दो सौ पच्चीस निकल के आ जाएगा। दो सौ पच्चीस यहाँ पर चार है और यहाँ पर प्लस का छः है, तो चार में से अगर दोस्तों छः में से चार चला जाएगा तो दो बचेगा, यहाँ पर दो बच जाएगा, हम कहेंगे दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस में अगर दो जोड़ते हैं दोस्तों दो सौ सत्ताईस निकल के आ जाता है। दो सौ सत्ताईस किस विकल्प में दिया गया, या विकल्प नंबर ए में दिया गया है। दोस्तों इसका सही जवाब विकल्प नंबर ए निकल के आ जाएगा। दोस्तों यही थे आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। अब चलते हैं दोस्तों यहाँ से हम होमवर्क की बात करते हैं। तो होमवर्क दोस्तों यह विकल्प दिया, आप सब इसको दोस्तों ध्यान से पढ़ लेना। तो इसमें क्या निकल के आएगा, जैसे यहाँ पर दिया गया है ग्राम पंचायत का मेट्रो से संबंधित है, और बताना मतलब ग्राम पंचायत ग्राम पंच मतलब कि ग्राम का ग्राम पंचायत संबंधित है, तो मेट्रो शहर का किससे संबंधित होने वाला है। चार विकल्प दिए गए हैं, चारों विकल्पों में से कौन सा सही जवाब आएगा दोस्तों उसको आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो धन्यवाद दोस्त, अगर आपको सभी को यह क्लास अच्छी लगती हो तो दोस्तों आप सब इसे लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के पास शेयर कर सकते हैं, और आप सभी ने अभी तक इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही डेली क्लासेस पाने के लिए।